hello dosto, मैं Shivam saini और आप सभी का मेरे चैनल medicalinfo में स्वागत है। दोस्तों, यदि आपके घुटने में दर्द बना रहता है या फिर आपके जोड़ों में दर्द बना रहता है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी खास होने वाली है। तो दोस्तों बने रहिए हमारी वीडियो के लास्ट तक। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों चलिए समय वेस्ट न करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं feburic टैबलेट्स के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। दोस्तों इसमें क्या क्या मिला हुआ होता है, तो दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए तो इसमें febuxostat मिला हुआ होता है। और दोस्तों हम बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरिंग के बारे में। दोस्तों इसका निर्माण किस कंपनी द्वारा किया जाता है। दोस्तों इसके निर्माण की बात की जाए तो जनता फार्मा लिमिटेड द्वारा इसका निर्माण किया जाता है। दोस्तों बात करते हैं feburic टैबलेट्स के मार्केट प्राइस के बारे में। दोस्तों ये आपको मार्केट में कितने रुपए का मिल जाता है, तो दोस्तों ये आपको मार्केट में सौ रुपये से एक सौ पचास रुपये के बीच में मिल जाता है। दोस्तों बात करते हैं इसके यूज के बारे में। दोस्तों इसके यूज की बात की जाए तो इसका जो मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है वो यूरिक एसिड बढ़ने पर किया जाता है। और दोस्तों इसका उपयोग gout pain, अर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द, एड़ियों में दर्द होने पर, गठिया होने पर, जोड़ों में सूजन आ जाने पर, गांठ में कठोरता आ जाने पर या गांठ में लालिमा आ जाने पर या फिर घुटनों के दर्द में हम इसका उपयोग करते हैं, आदि इसके यूज हो सकते हैं। दोस्तों जो गाउट्स की प्रॉब्लम है वह यूरिक एसिड बढ़ने के कारण ही बढ़ती है। दोस्तों जो यूरिक एसिड है वो उन्हीं चीज़ों से बढ़ता है जो चीज़ हम खाते हैं। दोस्तों यूरिक एसिड का ज़्यादातर हिस्सा हमारे किडनी द्वारा फिल्टर होकर के हमारे शरीर से टॉयलेट के द्वारा बाहर हो जाता है। लेकिन दोस्तों यदि यूरिक एसिड ज़्यादा बनता है या हमारी किडनी उस यूरिक एसिड को फिल्टर नहीं कर पा रही है तो यूरिक एसिड हमारे खून में बढ़ने लगता है। और दोस्तों जो बाद में हमारी हड्डियों में जमा होकर के गाउट या गठिया के समस्या को उत्पन्न करता है। दोस्तों बात करते हैं यूरिक एसिड बढ़ता किन कारणों से है। दोस्तों हमारी बदलते खान पान और बदलती लाइफ स्टाइल के कारण यूरिक एसिड बढ़ता है। और दोस्तों यूरिक एसिड बढ़ने के और भी कई कारण होते हैं, जैसे कि दोस्तों दोस्तों यदि आपको डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ के पेशेंट में यूरिक एसिड बढ़ने का खतरा ज़्यादा रहता है। तो खाने के द्वारा लिया गया प्रोटीन भी यूरिक एसिड के लेवल को बढ़ाता है। दोस्तों ज़बरदस्ती एक्सरसाइज करना और वेट लूज करने से भी यूरिक एसिड बढ़ने की खतरा बना रहता है। दोस्तों ब्लड प्रेशर की दवा या फिर पेन किलर या फिर कैंसर की दवा ज़्यादा दिनों तक लेते रहने से भी यूरिक एसिड बढ़ता है, आदि कारणों से यूरिक एसिड बढ़ता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं feburic टैबलेट्स के डोज के बारे में। दोस्तों इसका डोज कितना लेना चाहिए। दोस्तों इसका डोज की बात की जाए तो इसका जो डोज है वो अपने डॉक्टर के द्वारा परामर्श करने के बाद ही लेना चाहिए। दोस्तों हम बात करते हैं feburic टैबलेट्स के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दो, दोस्तों इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। लाल चकत्ते पड़ जाना, सिर दर्द हो जाना, मतली, उल्टी, दस्त लग जाना, घबराहट, पेट दर्द, एनीमिया हो जाना आदि इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं हमें feburic टैबलेट्स किस कंडीशन में नहीं लेना चाहिए। दोस्तों यदि आपको हृदय के रोग हैं या फिर आपको गुर्दे की समस्या है या फिर आपको लीवर की समस्या है या या आपको एलर्जी है तो उस कंडीशन में हमें feburic टैबलेट्स का उपयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों हम बात करते हैं कुछ लोगों के सवालों के बारे में। दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या feburic एसिड हम स्तनपान कराने वाली महिला को दे सकते हैं? दोस्तों स्तनपान कराने वाली महिला में feburic टैबलेट्स का उपयोग कराने से पहले आप अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या feburic टैबलेट्स हम गर्भवती महिला को दे सकते हैं? तो दोस्तों इसका उपयोग गर्भवती महिला में नहीं करवाना चाहिए। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या feburic tablet से लत बन सकता है? तो दोस्तों feburic टैबलेट्स की लत नहीं लगती है। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या feburic टैबलेट्स हम शराब के साथ ले सकते हैं? तो दोस्तों feburic टैबलेट्स का उपयोग शराब के साथ करने से कई दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों इसका उपयोग हमें शराब के साथ भी नहीं करना चाहिए। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या हम ड्राइविंग करते समय या कोई मशीन चलाते समय feburic टैबलेट्स का उपयोग कर सकते हैं?
तो यदि आपको feburic tablet लेने के बाद सिर दर्द कर रहा है या फिर चक्कर आ रहे हैं या फिर आपको नींद आ रही है तो उस कंडीशन में हमें ड्राइविंग या कोई मशीन चलाने से बचना चाहिए।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए तथा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। feburic tablet से रिलेटेड यदि आपके कोई सवाल हैं तो वो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।